उत्थान समीती के चेर्मेन सतेंद्र सिंख पर्यावरण विद ने आज जिला पर्यावरण समीती एम जिला गंगा समीती की बैठक में भाग लेते हुए कहा कि प्रतियेक विभाग के द्वारा किये गए व्रक्षार ओपन का सोचल आडिट अनिवारे किया जाए विभाग एक सेम जगा है तो वो एक्सेप्ट भी नहीं करता है लेकिन विभागों के लिए ऐसा कोई सिस्टम नहीं है उत्थान समीती के चेर्मेन सतेंद्र सिंख पर्यावरण विद ने इसके लिए एक सिस्टम बनाने के लिए जोर दिया ताकि प्रतियेक विभाग द्वारा लगाए पौधों का सत्यापन किया जा सके आज की मीटिंग में जिल अधिकारी राकेश कुमार सिंख को इस बैठक की अधिक्ष्टा कर रहे थे उन्होंने सभी विभागों की समिक्षा करती हुए सभी को कड़ी फटकाल लगाई और कहा कि आप लोग सही रिपोर्ट मेरे सामने प् मीटिक में भीज़ जाए ना कि किसी भी अधिकारी को जो कोई जवाब भी न दे पाए उन्होंने मौके पर ही कई विभागों की अधिकारियों को प्रतीकूल प्रविस्ठ का भी आदेश दिया सडक निर्मान में BWD के अधिकारियों से कहा कि आपको सडकों पर गढड़े भरनी की परवान नहीं है आप लोग सडक निर्मान में घोर ला परवाही कर रहे हैं इसको अविलब सुधारा जाए और सडकों की गुनवत्ता सुधारी जाए ताकि सडकों पर धूल न उड़े सभी विभागों को उन्होंने निर्देश दिया कि सीमर एप आर पी के शिकायत का समय पर गुनवत्ता पूर्वक सुधार किया जाए हिंडन नदी के किनारे परियावन संतुलन बनानी के लिए हिंडन वन को विक्सित करनी का निर्देश दिया उन्होंने कहा कि यदि नदी के किनारे बास के पौधि लगा दिये जाए तो वे पानी को फिल्टर करने का भ जिसमें मैंने अपना सुझाओ दिया कि जितने भी विभाग हैं जब हर साल भुलचा। सब्ब्दों करते हैं और रुच्छा दोपन करने के बाद में उन पौधों का सत्यापन जो पर पर नहीं हो पाता है। इस लिए मैंने सुझाओ दिया है महां पर कि आप इनका सत्यापन करें क्योंकि होता क्या है ये विभाग अगर आज किसी जगह पर इन्होंने ब्रच्छा रोपन किया अगले साल फिर उसी जगह पर ये ब्रच्छा रोपन करके खाना पूर्ती का काम करते हैं तो मैंने अपना चीज एक्सेप्ट करिए कि विभाग आनने विभागों का सत्यापन की कोई ऐसी सुपधा नहीं है कि हम उनका सत्यापन कर सके इसके लिए उन्होंने इसको अपने मिनट्स में लिया है अब आगे क्या करवाई होगी देखना होगा इसके लिए डिया डीम साहब भी कई कर दो अ कर दो अ कर दो और कर दो से स्थाल कर दो कि दोह से दोली कि ऊधने थे अ कि अ